किसी गरीब आदमी को अकर 300 यूनिट हमारी सरकार ने बादा किया है उस गरीब आदमी को 300 यूनिट विजली भी मिलेगी है हमने अभी 125 यूनिट सबसीडी किसी की भी बंद नहीं की है हमने सिरफ उनकी बंद की है जो 5 स्टार होटल्स है जो भी 10 लाग से लेकर 1 क्रोड रुपे और 10 क्रोड का इंकम टैक्स देते है सेलरीज में ये कह रहे थे 9 क्रोड 3 क्रोड पे हमने पजाए हम सैलरी में जनता ने मैं सरकारी करमचारियों को भी धन्यावाद करना चाहूंगा उन सरकारी करमचारियों ने आतम निर्वर हमाचल बनाने के लिए अधिकारी ने पांच दिन तक अपना योगदान हमाचल परदेश सरकार को दिया उनको डिये भी देंगे उनको एरियर भी देंगे आपको मैं कहना चाहता हूं हमने अभी 125 यूनिट सबसीडी किसी की भी बंद नहीं की है हमने कोई भी अभी वन फैमिली वन मीटर अभी नहीं लागू किया है केबनेंट ने फैंसला किया है सोच बिचार किया जा रहा है कि हमने कैसे बागब करना है हमने सिर्फ उनकी बंद की है जो फाइव स्टार होटल है जो दस लाग से लेकर एक करोड रुपे एक और दस करोड का इंकम टेक्स देते है वाइल फ्लावर हाल है ताज है सिसल है बड़े बड़े होटल धरमशाला खुले है बाली जी का जे डबल्यू मेरिट है इन सब की हमन इनका भी चलता है तो एक रुप्या हमने सबसिडी बंद अभी और इसके जो चार पार्ट है इसके चार पार्ट है पहला पार्ट है कल दूसरे पार्ट की हमारी दूसरा पार्ट 14 परकार की सबसिडी आप नहीं कह रहा है पिछले काफी सालों से 14 परकार की सबसिडी चली थ अदान ह्वान्य को भी एक अर्पेया हम सबसेडी दे रहे हैं परती उन्त विजली के क्यूं दे रहे हैं कुछ दे अर और विजली का कौई ढंद ने है तिरिसो इनुने झाल है एक जार UM sheet के युनिट के सबसेडी दे रहे इतनी निचले स्तर तक मैं खुद देख रहा हूँ हम विजली बोर्ड में ऐसे धक्ये से नहीं कर रहे कि हम माफ कर रहे है और मैं आज आपको इस मंच के माद्यम से भी कहना चाहता हूँ किसी गरीब आदमी को अकर 300 यूनिट हमारी सरकार ने वादा किया है उस गरीब आदमी को 300 यूनिट विजली भी मिलेगी मैं यह इसलिए कह रहा हूँ और 1500 को आपने स्वाल नहीं सुना मलब आप हला जल्दी करते हैं आप थोड़े सहस्ता से आज ठीक चलो चले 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 और आप गए आपको में बतारो अब रुकिये तो सही अगला अगला सुन मानने आदेक्ष मौदे इन्हों ने राजीब गांदी स्वारोजगार की योजना की बात किया है उसके सोपी बन गए हैं और अभी वो आपके आने वाले हैं क्योंकि पांच महीने हम राजनेती क्योंकि पांच महीने पहले फरवरी में मैंने गोशना की वो आइस सोपी आने वाले हैं और हमाचल के लोगों को यह वहाँ को रोजगार मिलेगा कली मैंने आपको एक वाब बताओं कली हमने जो अपने पहले बज़ड में कहा और दूसरे बजड में कहा हम ची कली मैंने दा यह सो सो अलेक्टिकल ट्चिज सो अलेक्टिकल ट्यक्सिस सरकारी दप्तरों में देने के लिए अनुमोदन कहाः तो 2 मिनने में कि हो इंकनन 따라 हम जो सूचते हैं हम हम ज़नूनी हो कि सूचते हैं काम करने का जज़वा है सत्य जी मेरी नेचर को सभाव को आज से नहीं पहले से जानते हैं विपन परमार जी खिसक गई ये भी जानते हैं रंदीर जी भी बैठे वे साथी है तो मैं आन्ट में मैं आन्ट में ये कहना चाहता हूं कि ये परदेश हम लोगों का है और हम लोगों का आज हम सत्ता में हैं हमें हमाचल परदेश को आतम निर्वर बनाना है बिवस्ता परिवर्तन से आतम निर्वर हमाचल की और हमारी सरकार अगरसर हो चुकी है अगला बजट आप जब देखोगे तो पाऊगे कि सच मेश में कुछ परभाव पड़ा है और दो जार बतीस में यह नहीं है कि वहां रुकना है सबसे सर्वी दिशाले की और अमीर राज्य अबनाना है जब हर एक देख सब जब हर एक के आदे इस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं किस चीज में नहीं हम सुधार कर रहे हैं हौटी कल्चर में हम सुधार कर रहे हैं अगरी कल्चर में हम सुधार कर रहे हैं तुरिजम सेक्टर में हम सुधार कर रहे हैं टाइम पढ़ाना पड़ेगा पांच मुदार हम जनता एजूकेशन में हम सुधार कर रहे हैं प्वाद जीरो जीरो एंड्रोल्मेंट पर हमने टीचर मंद कर दे किसी ने अब्जक्ट नीं किया सेलरी में ये कह रहे थे 9 क्रोड तीन क्रोड पर हमने जंता ने मैं सरकारी करमचारियों को भी धन्यावाद करना चाहूंगा जहां एक दिन की सेलरी ना मिलने पर सरकार करमचारी सडकों पर आ जाते थे उन सरकारी करमचारियों ने आतम निर्वर हमाचल बनाने के लिए अधिकारी ने पांच दिन तक अपना योगधान हमाचल परदेश सरकार को दिया यह नहीं है कि हम उनको नराज करना चाहते हैं, उनको डिये भी देंगे, उनको एरियर भी देंगे, पर कब जब सुधार की बेहुस्ता होगी, यह मैं आपको कहना चाहता हूँ